ओम शान्ति आज मीठे बाब नादकी क्यारा तरिकी आविक रिवाइस मोडली को अनुभव करेंगे बाबा की बाणी को संते संते अपने स्थिती को शक्तिशाली बनाते जाएंगे और बाणी के नुशार अपने उस सवरूप में संमान में स्थिती होते जाएंगे बाबा कहती है बाबा आज सर्व खसानों का मालिक अपने मास्टर बालक सो मालिक बच्चों को देख रहे हैं अनुभव करेंगे स्वरूप को बाब दादा के संमुक सर्व खसानों का मालिक मेरा बाबा मुझ अपने मच्चे को देख रहे हैं बाबा कहती है आप श्रेष्ट आत्मा सर्व शक्तियों के सर्व खसानों के मालिक अब भी हो और भाविशे नहीं दुनिया में विश्व के मालिक बनते हो बाब कहती है पिच्चे आप बालक सो मालिक श्रेष्ट आत्मा हो बाब समान संपन आत्मा हो बाबा कहता है आप मालिक अर्थाद आपका हर कदम स्वतही संपन स्थिति में स्वान तथा मिश्व सिवागती होगा आप मास्टर अत्थाद बालक सो मालिक हो बाबा कहता है आपकी विशेष्टा जितना ही मालिक बन का नशा उतना ही विश्व सेवाधारी के संसकार सदा इमार शिरूप में विश्व सेवाधारी का नशा अर्थाद बाब समान मालिक बनना बालक और मालिक दोनों सबरूपों सदा प्रतिक शिकरम में लाने वाली आप श्रेष्ट आत्मा हो बाबा केती है बच्ची आप श्रेष्ट लक्षे धारी श्रेष्ट लक्षे है बाब समान बनना लक्षे बाबा के रहे शक्तिशाली है आप लक्षे को संकलब पूल करम संबंध संपरक मिलाने वाली श्रेष्ट लक्षे श्रेष्ट लक्षे वालक्षे माली आत्मा बाब समान बनना अर्दात एकी समें इकी समी संकलब गोल कराम संबान्थ सब्में बापसमान स्थित्री में रहना बाप दादा बच्चों के प्रति सदा अत्रीस नहीं है स्थित्री का सब्रोपी है समान बनना बाप दादा के दे मुठे बच्चे सदा सदा बहुत काल के लिए विशेश तरदिता की तपस्या की द्वारा स्वयम को तपाना मजबूत करके स्वयम को परिपक करने के यह विशेश समय बाबा दे रहा है बाबा के रहे कि तेटी संकालब की बाब समान बनेंगे विश्व, सेवाधाली, बिधिन, नाश्यक, समधान सब रूप बनेंगे बाबा केते हैं कि सबी वाइदे जो बाब को बच्ची करते हैं बाबा के रहे हैं सब वाइदे बाबा के पास चित्र गुप्त के रूप में हिसाब के खाते में नूंधे हुए हैं बाबा केते हैं कि समर्पन होना अर्थात, स्वेम को सर्व शक्तियों में परिपक को बनाना बाबा केते हैं कि समर्पन ता अर्थात है बाब समान बनना हरे का ये संकलब आविनाशी हो गया जो संकलब हमने बाबा को किया जो वाइदा हमने बाबा को किया द्रट्टा से अभी वो क्या हो गया आविनाशी बाबा कहते हैं अभी द्रट्टा की तपस्या से हर संकलब को अमर अविनाशी बनाने के लिए स्वय में बार बार द्रट्टा के अभ्यास से रूह रिहान करने के लिए रिलाइजेशन करने के लिए और रिकार्णेट सवरोपपन फिर करम में आने के लिए इस स्थिती को सदाकाल के लिए और मजबूत करने के लिए बाब दादा ये समय दे रहे हैं बाबा कहते हैं कि साथ साथ विशेश रूप में शुद संकल्पों की शक्ति से जमा का खाता और बढ़ाना है शुद संकल्प की शक्ति का बुशेश अनुभव अभी है और अंतर मुखी बन करने की आविश्यक्ता है बाबा कहता है कि शुब भावना शुब कामना शुद संकल्प की शक्ति द्वारा विशेश और सहची सर्वप्रती अनुभव होती है आपके शुद संकल्प दूसरों के प्रति भी शुब भावना शुब कामना की सब्रूप से परिवर्दन कर सकते बाबा कहते है कि यह जो शुद संकल्पों की शक्ति का स्टोक है स्वेब के प्रति भी जमा करने की बहुत आविश्यक्ता है बाब कहते हैं मुर्ली अर्था करजाना बाबा कहते हैं कि मुर्ली की हर पॉइंट को शक्ति रूप में जमा करो शुद संकल्पों की शक्ति को बाबा कहते हैं बढ़ाओ कारे में लगाओ शुद संकल्प की शक्ति के महत्व को जान ग्यान की हर पॉइंट को शक्ति की रूप में हर समय अनुभव कर मंसा सेवा के भी सहज अनुभवी बनो बाबा समिति विलाते हैं आप सबी बच्चे बाबा के साथ विश्य कल्यानकारी आत्मा हैं विश्य परिवर्टत आत्मा हो बाबा के रहे हैं कि विश्य सेवा अभी शुद्ध संकलब की शक्ति की चल रही है जैसे ब्रह्मा बाबा अव्यक्त रूप धाली बन शुद्ध संकलब की शक्ति की चल रही है इसे हम सब की पालना कर रहे हैं सेयोगी बन आगे बढ़ा रहे हैं तो बाब समान इस विश्यिष्टा को अपने में धारन करो बाबा केती की तपस्या अधात दृता संपनी अभ्यास यह तपस्या का समय अभी बाबा केती जो मिला है इसके दोरा बहुत काल का जमा हो जाएगा बाब केती हैं कि सभी बच्चों को बहुत काल की राज़ी अधिकारी बाबा बनाना चाहते बाब केती आने वाला जो समय है उसमें आप बच्चों को दाता बर दाता बन थोड़े समय में अनेकों को देना पड़ेगा भरपूर करना पड़ेगा तो उसके लिए सर्व खसानों का स्टॉक का जमा का खाता संपन बनने के लिए बाबा समय दे रहे हैं इस वर्ष को बाबाने का विशेश वर्दान है बाब के समान देने वाली श्रेश्ट विगन नाशक समदान सब रूप आत्मा दाता का बच्चा हूं इस वर्ष की श्रेश्ट वर्दान को पस्या की इस वर्ष को अनुभव करते मस्तक में अपने को स्थित करते कि मैं श्रेश्ट विगन विनाशक समदान सब रूप आत्मा दाता का बच्चा सागर का बच्चा बाप समान हूं अपने को फिसलाइस करेंगे बिंदु रूप में मस्तक पर विराज मना अत्मा और संकलब क्वीट करेंगे कि मैं बाप समान हूं सागर की विशिष्टा है ही समाना तो मैं बाप समान विगन विनाशक अर्थात समाने की शक्ति सरूप सागर इस चक्ति शाल स्थिति में स्थित्धो अनुभग करतें सदाई सहजी सर्वप्रति शुब भावना कल्यान की कामना लखने वाली मैं आत्मा समाने के शक्ति से भरपूर हूं विगन विनाशक अत्मा हूं बाप की समान दाता की दातापन की तेनी की संसकार नेच्चुरल रूप से धारन कर अपना नंभर निश्चित करने वाली श्वेष्ट आत्मा हूं दिड़ संकलप से तपस्या कर विगन विनाशक आत्मा बाबा के कारे में सहयोगे हूं बिन संभाव वाली बातों को समाने वाली मैं विकन विनाशक आत्मा बाब कहते हैं यह जुकना जुकना नहीं है यह जुकना अर्धात सदा के लिए जूलों में जूलना बाबा की गोद के जूले में जूलना और बविश्य में रतन जडित जूलों में जूलना बाबा कहते हैं भक्ती में पूछे बन जूले में जूलेंगे तुझे जुकना मितना यह महानता है इस महानता को धारन करने वाली आविनाशी प्राप्तियों से संपन्न होने वाली मैं विघन विनाशक आत्मा हूँ बाबा कहते हैं यह जुकना यह मतना यह महानता है यह मनना नहीं है यह है आविनाशी प्राप्तियों में जीना इसलिए बाबा कहते हैं सद्धा विघन विनाशक बनना है और बनाना है बाब कहते हैं इसमें पर्स्ट डिविजन आने का चांस लो विशेश चांस लेने का समय बाब दादा दे रहे हैं इसका महतु बाबा ने सुनाया तो समय के महतु को चांस दिविजन से तपस्या करने हैं बाबा ने अटेंशन दिलाया समय के परमान बुद्धी की लाइन बहुत क्लियर होने चाहिए क्यों क्यों कि समय के परमान टचिंग और कैचिंग दो शक्तियों की अविशक्ता है एक तो बाबा के डारेक्शन को बुद्धी द्वारा क्याच कर सको इसके लिए बुद्धी की लाइन क्लियर चाहिए बाब कहते जितनी बुद्धी स्परस्ट होगी उतना बाबा के डारेक्शन को स्परस्ट क्याच कर सकेंगे तो जितनी बुद्धी की लाइन क्लियर होगी उतना स्वयम की उन्नती प्रती सेवा की बृद्धी प्रती और सर्व आत्मों की दाता बन देने की शक्तियां सहज बढ़ती जाएंगी टचिंग होगी इस समय के प्रती इस आत्मा के प्रती सहज सिवा का साधन सव उन्नती का साधन यही अधात है बाबा कहते हैं ऐसी टचिंग को बढ़ाने के लिए क्या करना है एका नामे एक नामे बनना है एक बाब मेरा संसार एक बाबा से ही मेरा लगाव एक बाबा के ही प्रभाव मुझ आत्मा पर एक बाबा के संग का ही अकर्षन उस प्रभाव में रहने वाली मैं श्रिष्ट आत्मा मेरा संसार एक बाब एक नामे एक नामे को धारन करने वाली उस श्रिष्ट आत्मा इमर्ज करना है अनुभव करना है समान में स्वयम को स्थित करना है कि मैं एक नामे एको नामे वाली आत्मा बाबा ही मेरा संसार अभी बाब कहते हैं समे भी धन है संकलप भी धन है शक्तियां भी धन है तो इन सब की एकोनॉमी करो अर्थात समर्थ कारे में यूज कर जमा का खाता बढ़ाओ बाबा केती अब बक देते हैं कि एक नामे और एकोनॉमिक के संस कार की द्वारा दोनों शक्तियां तच्चिंग और कैचिंग का अनुभाव कर सकेंगे इस अभ्यास के कारण अन्त में श्रेष्ट मत्र और श्रेष्ट गति को पासकेंगे बाब केरते हैं अभी सदा मोहब्बत में रहना खुशी में रहना अधात मुर्ली धर सूर्य वन्शी बनना राप कहते हैं मुर्ली न चाती है तो मुर्ली वाला बनना है इसके लिए समय के महत को जान दिर्ड़तास से अभी ऐसी फास्ट गति से चलना है अभी स्थित हो जाएंगे आगविक्त वतन में आगविक्त बाम दादा के सम्मुक बाबा के वर्दानी भोल को शक्ती शारी स्थित होकर अपने में दारन करेंगे बाबा के वर्दान को प्यारे बाब दादा हमको बर्दान दे रहे हैं चारों और के सर्वसने ही बच्चों को सदा दिल तक नशीन बच्चों को सदा संतुष्टता की जलक दिखाने वाले बच्चों को सदा प्रसंता की प्रस्नालिटी में रहने वाले बच्चों को सदा बेहद विशाल दिल बेहद की विशाल पुद्धी दारन करने वाले विशेश आत्माओं को बाब दादा का स्ने संपन याद प्यार और नमस्ते आवित बचन में वीचे बाब दादा की शिक्तिशाली दिश्टी लेते हुए बाबा के इन बूल को अपने अंदर दिल में उतरने नेंगे और इन सब रूप में स्थेत हो जाएंगे और मेचे बाबा को दिल से शुक्रिया नमस्ते बाबा अभी अपने श्यक्तिशाली स्थेती में स्थेत रहके बिन्दु रूप स्थेती को मर्श कर संकलब करेंगे बाबा के बल्डान को धार्म करेंगे बाब केह रहे हैं पांच विकार रुपी दुश्मन को परिवर्तन कर सहयोगी बनाने वाले माया जीट जगत जीट भव अभी अनुभव करते हैं अपने स्थेती में स्थेत रहते हैं अपने शक्तियों को इमर्ज कर अपने समान की स्थेती को समान की स्थेती को समान की शक्ति को कि मैं माया जीट जगत जीट आत्मा हूं इस सक्ति स्थेती स्थेती में मैं आत्मा स्थेत हूं गल्यान की बावना में मैं आत्मा संपन हूं प्रिवतन शक्ति द्वारा संकल्पों को श्रिष्ट कर शुब कामना के द्वारा रुहानी इश्वर्य कुमारी के द्वारा सर्वको सयोगी बनाने वाली मैं माया जीद जगत जीद आत्मा हूँ अपने शक्ति शाली स्थिति में स्थित हो बाबा के इस वर्दान को अनुभव करेंगे बाबा का ये वर्दान है वर्दान अथात लिप्ट वर्दान अथात इसको मैं आत्मा धारन करती हूँ मैंनत मुक्त महुबबत में समाए हुए सैच रेती इस शक्ति शाली स्थिति को मैं आत्मा धारन करती क्योंकि बाबा ने ये वर्दान दिया है लिफ्ट दी है बाबा कहते है सदा बेहत की स्थिति में स्थित अना सक्त वर्दी वाली रुहान इसने से परपूर समान की स्थित में समान की स्थिति में स्थित रहने वाले मैं माया जीत जगत जीत शक्ति शाली आत्मा हूं परिवर्दन कर सही योगी बनाने वाली मैं माया जीत जगत जीत आत्मा हूं शुक्भवना कल्यान की कामना के द्वारा सर्व को परिवर्दन करके सही योगी सो सहज योगी बनाने वाली मैं कौन मैं माया जीत आत्मा जगत जीत आत्मा बाबा ने वर्दान दिया मेरी पन के अलोई से सदा मुक्त मेरी पन का जो भाव है उस भाव से उस जंक से सदा मुक्त रहने वाली कुरावनार बाबा की समिती में सदा स्थित रहने वाली मैं कौन मैं रियल गोल्ड वल्यूबल आत्मा माया जीत हूँ चकत जीत हूँ बाब की सेवा बामा की एकुन बामा की विशेष्टा हर घडी बाबा की समेती में रहने वाली मेरे पन की अलोई से मुक्त रहने वाली बाबा मेरा संसार इस अनुभूति में नेचुरल वहने वाली मैं बाबा की रिम गोल्ड वैल्यूबल आत्मावाद् मैं बाबा का सदा का दिल तक दिल नशीन बच्चा अनुभव करेंगे बगवान की दिल तक तक पी विराजमान मैं आत्मा सदा संतुष्टता की शक्ती से भरपूर मैं आत्मा सदा रुहानियत की प्रस्णाटी से प्रस्णत रहने वाली मैं आत्मा बाप समान बेहत विशाल दिल वाली बेहत की विशाल गुद्धी धारन करने वाली विशेश आत्मा परमातम स्नेह में समाई रहने वाली लबनी आत्मा बाबा का रियल गोल्ड हो मैं बाबा की वेल वेल आत्मा हो मैं बाबा ने मुझे अपनी वर्दानों के लिफ्ट देके इसली आप समान बना दिया है बाबा समाने इस्टेजी को अनुभा करेंगे बाबा को दिल से शुक्या करेंगे बाबा ने बाबा शुक्या को शांती